हे चैम्प्स, मेरा नाम है लक्ष्य वर्मा और आज हम एक novel पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है six acres and a third. इस novel को Fakir Mohan Senapati ने लिखा है। Fakir Mohan Senapati पैदा हुए थे 1843 को और उनकी डेथ हुई थी 1918 को। सेनापति पहले मॉडर्न उड़िया नॉवेलिस्ट थे। उनके पेरेंट्स की डेथ हो गई थी जब वो बहुत छोटे थे। सेनापति को उनकी दादी ने बड़ा किया है। सेनापति फाइनेंशियली पुअर थे, इसलिए उन्होंने खुद पढ़ना और लिखना सीखा। सेनापति एक स्कॉलर बने और एक टीचर बनकर काम किया। तो चलिए अब हम इस novel को इजी लैंग्वेज में समझते हैं। यह novel नाइनटीन सेंचुरी पर बेस्ड है। उस टाइम पर ब्रिटिश उड़ीसा के कई पार्ट्स पर रूल करता था और ब्रिटिश जुड़ा हुआ था बंगाल प्रेसिडेंसी से। novel की शुरुआत होती है मंगाराज नाम के एक आदमी से। मंगाराज गांव वालों को पैसे उधार देता था। मंगाराज एक बहुत ही पावरफुल zamindar बन गया था गोविंदापुर गांव का। मंगाराज को इतनी सक्सेस गलत तरीके से मिली। मंगाराज ने ब्रिटिश के कानून का यूज़ किया ताकि वो छोटे मियाँ की ज़मीन हासिल कर सके। मंगाराज काफ़ी हार्श रहता है छोटे फार्मर्स के साथ और लोकल मार्केट को कंट्रोल करता है अपनी चीज़ें बेचकर। मंगाराज को तो सिर्फ पैसे और पावर से ही मतलब था। मंगाराज की वाइफ शांतनी बिल्कुल अपोजिट है मंगाराज के कैरेक्टर से। शांतनी सेल्फलेस है, काइंड है और काफ़ी सिंपैथेटिक भी है। अगर घर चलाने की बात की जाए तो मंगाराज एक फेलियर था। वो अपने बेटों और डॉटर इन लॉज से बिल्कुल प्यार नहीं करता था। मंगाराज ने कुछ औरतों को सेक्सुअली एक्सप्लॉइट भी किया था और अब वो औरतें मंगाराज के घर काम करती हैं। इन औरतों में से एक औरत थी जिसका नाम था चंपा। चंपा भी मंगराज के साथ लोगों को स्कीम में फंसाती थी। दोनों ने डिसाइड किया कि वो मॉर्टेज के यूज़ से लोगों को फंसाएंगे और उनके लैंड या प्रॉपर्टी हासिल कर लेंगे। एक नया कैरेक्टर आता है जिसका नाम है शेख दिदर मियाँ। यह मिदनापुर के बहुत ही इंपॉर्टेंट ज़मींदार थे। शेख दिदर मियाँ की ज़मींदारी से जो पैसे कमाए हुए होते थे उन पैसों को मंगाराज कलेक्ट करता था। मियाँ अपना काफ़ी पैसा पार्टी में खर्च करता था, जिसकी वजह से वो काफ़ी कर्जे में आ गया। मंगाराज ने इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाया और मियाँ जब ड्रंक थे उसने मॉर्टेज साइन करवा लिया। मियाँ ने लोन को वापस पे करने से मना कर दिया क्योंकि उसने मॉर्टेज साइन किया जब वो ड्रंक था। उसने लोन तो लिया ही नहीं था। मंगराज ने मियाँ की ज़मीन हासिल कर ली और उसकी ज़मींदारी भी हासिल कर ली मियाँ को कोर्ट में हरा कर।
उसी गांव में एक सिंपल कपल रहते थे, वो वीवर थे। उनका नाम था भगिया और सरिया। इन दोनों के पास एक लैंड था जिसका साइज था six acres and a half. Mangaraj की नज़रें इस लैंड पर काफ़ी टाइम से थी। उसने चंपा के साथ उस ज़मीन को हासिल करने का प्लान बनाना शुरू कर दिया। भगिया और सरिया को कोई बच्चा नहीं था। वो लोग भगवान से डरते थे और इनोसेंट थे। चंपा ने उनकी इस वीकनेस का फ़ायदा उठाया और सरिया से कहा कि वो गांव के भगवान के लिए एक मंदिर बनवाए। मंदिर बनाने के लिए उनको पैसा चाहिए था तो भगिया ने मंगराज से लोन ले लिया। मंगराज ने मॉर्टेज बनाया और उसमें लैंड का size six acres and a third लिख दिया। भगिया और सरिया के लोन देने से पहले ही मंगराज ने उनकी ज़मीन ज़बरदस्ती हासिल कर ली। भगिया और सरिया ने अपना घर तो खोया ही, साथ ही अपनी काव नीता भी खो दी। सरिया ने मंगराज के घर के आगे मंगराज से भीख मांगी और भीख मांगते मांगते उसकी डेथ हो गई। मंगराज की वाइफ शांतनी की हार्ट ब्रेक की वजह से डेथ हो गई। पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया सरिया की डेथ को और मंगराज को कोर्ट में लाया गया। कोर्ट में मंगराज को सरिया की डेथ का दोषी नहीं माना गया, लेकिन मंगराज दोषी था कि उसने सरिया की काउ नीता को इलीगली अपने पास रखा। एंड में मंगराज का लॉयर ज़मींदार बन गया। चंपा गांव के बार्बर और मंगराज के पैसों के साथ गांव छोड़कर चली गई। उस बार्बर ने चंपा को मार दिया और खुद रिवर में डूबकर मर गया। मंगराज जब प्रिजन से छूटा, वो गांव वापस गया और वहाँ गिल्ट में जीता रहा। मंगराज को लगा कि सरिया की डेड बॉडी उसे परेशान कर रही है तो बाद में मंगराज की भी डेथ हो गई।